सो गाइस, Rooter App का एक और नया अपडेट आ गया है और जैसे कि आप सभी लोगों को पता होगा कि Rooter App में कुछ दिन पहले अपडेट आया था जिस पे मैंने आप सभी लोगों को वीडियोस बना के दिया था। तो दोस्तों फाइनली Rooter App का एक और नया अपडेट आ गया है। इस बार का जो अपडेट आया है तो आप में से कुछ लोगों को अच्छा भी लग सकता है और कुछ लोगों के लिए जो है बुरा भी लग सकता है, क्योंकि आप सभी लोगों को पता है कि Rooter App में जो कुछ ना कुछ अपडेट होते रहते हैं और उसमें से कुछ अपडेट ऐसे होते हैं जो स्ट्रीमर को बहुत ज़्यादा ही खराब लगता है और कुछ अपडेट ऐसे होते हैं जो आप सभी लोगों को पसंद आ जाता है। तो चलिए जानते हैं कि Rooter App का इस बार का जो अपडेट आया है वो कौन सी अपडेट आया है। तो दोस्तों Rooter App का जो पहला अपडेट आया है वो अपडेट ये है, कुछ दिन पहले मैंने जो है Rooter App के अपडेट के बारे में आप सब लोगों को वीडियोस बना के दिया था। उस पर मैंने आपको बताया था कि यदि आप स्पिन करोगे तो उसमें आपको जो है यूसी मिल सकता है, फ्री फायर का डायमंड मिल सकता है, आपको पेटीएम कैश भी मिल सकता है, साथ में आपको जो है उस Rooter App का कॉइन भी मिल सकता है। तो दोस्तों वहां पर क्लियर नहीं था कि आपको जो यूसी और डायमंड जो और पेटीएम कैश है वो आपको कैसे मिलेगा। तो दोस्तों अब फाइनली वो पता चल गया है कि वो सारा चीज़ आपको कहाँ पर मिलेगा। तो देखिए आप Rooter App पे जो है आपको कुछ इस प्रकार के टास्क दिया जाएगा और जब आप इसको डेली साइन अप करते जाओगे उसी प्रकार से आपका जो है एक दो तीन करके डे कंप्लीट हो जाएगा। लास्ट में आपको यहाँ पर जो है गिफ्ट बॉक्स मिलेगा। अब इस गिफ्ट बॉक्स में आपको मिलेगा डायमंड, यूसी और जो Rooter App का कॉइन है और पेटीएम कैश। यहाँ पर आपको कितना भी मिल सकता है, मतलब दस हज़ार कॉइन भी मिल सकता है, आपको पेटीएम कैश भी अच्छे खासे मिल सकता है, आपको अच्छे खासे यूसी भी मिल सकता है और फ्री फायर का डायमंड भी मिल सकता है। तो जैसे कि आप इस डे को कंप्लीट कर लोगे उसके बाद आपको जो है कुछ इस प्रकार के आपको जो बॉक्स दिया जाएगा, मतलब जो है स्क्रैच कार्ड दिया जाएगा। जब आप इस स्क्रैच कार्ड को स्क्रैच करोगे तो आपके पास जो है कुछ इस प्रकार के प्राइस निकलेगा। अब आपको फर्स्ट जो अपडेट है वो क्लियर हो गया होगा। Rooter App का जो सेकंड अपडेट आया है वो आया है आपके R T M P U R L के लेकर। मतलब अब जो है आप Rooter App में किसी अदर प्लेटफॉर्म से लाइव स्ट्रीम नहीं कर सकते हो। आपको Rooter App में लाइव स्ट्रीम करना है तो आपको जो Rooter App को ही यूज़ करना पड़ेगा। जैसे पहले क्या होता था कि आप Rooter App से आर टी एम पी उठाकर किसी दूसरे प्लेटफॉर्म से जो है आप लाइव स्ट्रीम करते थे, मतलब जो है एक साथ आप डिफरेंट डिफरेंट प्लेटफॉर्म पर लाइव स्ट्रीम करते थे। लेकिन यदि अब से आप Rooter App पे लाइव स्ट्रीम करना चाहोगे आर टी एम पी से अब नहीं कर पाओगे। आप यदि आर टी एम पी का यूज़ करोगे तो वहाँ पर आपको जो इनवैलिड क्लिक आपको देखने को मिलेगा, मतलब कुछ इस प्रकार के आपको इंटरफेस देखने को मिलेंगे। अब दोस्तों यहाँ पर जो Rooter App है अपने R T M P U R L जो सर्वर है उसे रिमूव कर दिया है, उसे जो स्टॉप कर दिया है। यदि आप Rooter App से लाइव स्ट्रीम करना चाहोगे, मतलब किसी दूसरे प्लेटफॉर्म पे आप Rooter App से लाइव स्ट्रीम करना चाहोगे तो आप कर सकते हो। जैसे कि आप Loco App में लाइव स्ट्रीम करते हो, यदि आप Loco App से आर टी एम पी लेकर Rooter App में फिल करके आप लाइव स्ट्रीम करोगे तो आप एक साथ लोको एप्लीकेशन और Rooter App पे जो है लाइव स्ट्रीम कर सकते हो। यदि आप Loco App से Rooter App में लाइव स्ट्रीम करना चाहोगे तो आप ये नहीं कर सकते हो। अब Rooter App का जो तीसरा अपडेट आया है, जो थर्ड अपडेट आया है, वो आपके वीकली पेमेंट को लेकर आया है। तो आप इस बात को ध्यान से सुनिएगा, बहुत सारे लोगों को कंफ्यूजन होता है कि हमारा पेमेंट नहीं आ रहा है, हमारा जो Rooter App का प्रोफाइल है वो मोनेटाइज नहीं हो रहा है। तो आप इस बात को ध्यान से सुनिए। तो देखिए Rooter App में अब से आपको पेमेंट लेने के लिए डेली आपको लाइव स्ट्रीम करना पड़ेगा।
यदि वीक में आप एक भी दिन स्किप कर देते हो तो उस वीक का जो आपका पेमेंट रहेगा, जो लाइव स्ट्रीम का आपका पेमेंट रहेगा, वो सस्पेंड कर दिया जाएगा, रिमूव कर दिया जाएगा, मतलब आपको जो रिसीव नहीं होगा। तो आपको अब से Rooter App पे लाइव स्ट्रीम का पेमेंट लेने के लिए डेली आपको लाइव स्ट्रीम करना पड़ेगा। चाहे आप यहाँ पर एक घंटा करो, दो घंटा करो, लेकिन आपको जो डेली लाइव स्ट्रीम करना पड़ेगा। उसी प्रकार से आपके मोनेटाइजेशन को लेकर भी है, मोनेटाइजेशन करने के लिए आपको जो इसमें डेली लाइव स्ट्रीम करना पड़ेगा। यदि आप वीक में गैप गैप करके जो लाइव स्ट्रीम करते हो तो वहाँ पर आपका जो प्रोफाइल है वो मोनेटाइज नहीं होगा, अंडर रिव्यू में रहेगा, या तो फिर आपका 21 डे में फिर से चला जाएगा, वहाँ पर फिर आपको जो है बहुत ज़्यादा दिक्कत हो सकता है। तो अभी तक यदि आपका Rooter App मोनेटाइज नहीं हुआ है, आपके प्रोफाइल अभी तक अप्रूवल नहीं हुआ है, तो आप चाहे एक घंटा लाइव स्ट्रीम करते हो, दो घंटा लाइव स्ट्रीम करते हो, लेकिन आप जो डेली इसमें लाइव स्ट्रीम करो, उसके बाद आपको कोई भी प्रॉब्लम। यहाँ पर एक और इंपॉर्टेंट बात है जो आपको ध्यान रखना चाहिए, आपको Rooter App से पेमेंट लेने के लिए जो Rooter App का रूल्स और रेगुलेशन है उसको भी आपको फॉलो करना पड़ेगा। मतलब जो है आप जब रेवेन्यू सेक्शन में जाते हो तो यहाँ पर आपको जो है बहुत सारे आपको इंटरफेस देखने को मिलता है। मतलब यहाँ पर आपको जो है ओवरऑल क्रिएशन, इसी को आपको जो मेंटेनेंस करना है। जैसे कि यहाँ पर आपको जो फर्स्ट में दस दिया है, उसी प्रकार से सौ दिया गया है। इसको आपको जो जैसे जैसे आपके फॉलोअर्स बढ़ते जाएंगे उसी प्रकार से आपको इसको कंप्लीट करना पड़ेगा। यदि आप जो इसको कंप्लीट नहीं करते हो तो वहाँ पर आपका जो पेमेंट होगा वो होल्ड हो जाएगा, वहाँ पर आपको जो पेमेंट रिसीव नहीं होगा। तो दोस्तों अब से आप जो इन बातों को ध्यान में रखते हुए लाइव स्ट्रीम करिए। जैसे जैसे आप लाइव स्ट्रीम करोगे, जितना आप अपना बेस्ट दोगे उसी हिसाब से आपके जो प्रोफाइल है वो ग्रो होगा, उसी हिसाब से आपके व्यूज आएंगे और उसी हिसाब से आपकी अर्निंग होगी। तो दोस्तों Rooter App का कुछ इस प्रकार के अपडेट थे जो आप में से कुछ लोगों को पसंद आया होगा और आप में से कुछ लोगों को पसंद नहीं भी आया होगा। अब दोस्तों आगे से आपको कोई भी प्रॉब्लम हो रहा है Rooter App से तो आप मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको कौन कौन सी प्रॉब्लम हो रही है। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक करके जाना, चैनल पर नए हो और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन घंटी को ऑल पे प्रेस कर देना। आगे भी आपको हेल्पफुल वीडियो इस चैनल पर मिलती रहेगी। तो इसी के साथ चलिए मिलते हैं एक और नए वीडियो में एक और नए टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।